इस वीडियो में वोगों सीखने वाले कि कैसे आप लोग अपने लप्टॉप में Google Chrome को डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करने के बाद इसको कैसे इंस्टॉल करेंगे तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं तो जैसे आप लोग यहाँ पर सच करेंगे उसके बाद अपको यहाँ पर मिल जाएगा Microsoft तो आपको यहाँ पर इसके उपर क्लिक करेंगे उसके बाद यह ब्राओजर न हो जाएगा ओपन होने के बाद आपको यहां पर search करेंगे अपको इतना simple सा लिख देना है तो जैसे आप लोग यहां पर Chrome search करेंगे उसके बाद आपको यहां पर जो सबसे पहला लिंक देखने को मिल जाएगा यहां पर दीख साथे हैं www.google.com और यहां पर लिखा हुआ Google Chrome Download Chrome तो आपको यहां पर इसके उपर click कर देना है तो guys, जैसे आप लोग यहां पर इसके उपर click करेंगे उसके बाद आपको यहां पर कुस second तक wait करना है और इसके बाद यहां पर यह website open हो जाएगी इसके बाद इसको download करने के लिए आपको यहाँ पे एक option देखने को मिल जाएगा download chrome आप इसको यहाँ पे windows 10, 8.1, 8 या 7 के लिए use कर सकते हैं तो इसको download करने के लिए आपको यहाँ पे download chrome के उपर click कर देना है तो guys जैसे आप लोग यहाँ पे download chrome के उपर click करेंगे उसके बाद आपको यहां पर कुछ सेकन तक वेट करना है उसके बाद आपको यहां पर एक option देखने को मिल जाएगा download chrome manually तो आपको यहां पर इसके उपर click कर देना है तो guys जैसे आप लोग यहां पर इसके उपर click करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ सेकन तब वेट करना है और यहाँ पर यहाँ पर यह जो फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी तो guys आप लोग यहाँ पर दीख सकते हैं यह फाइल है जो डाउनलोड हो चुकिए इसके बाद आपको यहाँ पर इसको राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इसके उपर Runners Administrator के उपर क्लिक कर देना है, तो जैसे आप लोग यहाँ पर इतना करेंगे, उसके बाद आप से कुछ सेकंड का वेट करने के बाद जो हम लोग यहाँ पर इंस्टालेशन है वे complete हो चुका है complete होने के बाद आपको यहाँ पर Google Chrome का आइकन आपको desktop पे देखने को मिल जाएगा simple सा आपको यहाँ पर डबल क्लिक करके इसको open कर लेना है open करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ H-type का interface open हो जाएगा इसके बाद हम लोग यहाँ पर get started के उपर क्लिक कर देंगे उसके बाद हम यहाँ पर इसको skip कर देते हैं और यहाँ पर इसको new tab में open कर देते हैं तो गईस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से आप लोग बहुत इजी तरीके से अपने laptop में Google Chrome को डाउनलोड करने के बाद इंस्ट्रॉल कर सकते हैं तो गईस अगर आपको वीडियो अच्छी लिए को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करें थैंक यह वर वाचिंग